सबको जय मसीह। आज दिनांक 6 सितंबर 2021 विषय लाया हूँ, पति पत्नी को कोई अलग ना करे। पति पत्नी को कोई अलग ना करे। स्क्रिप्चर लिया हूँ Matthew उन्नीस अध्याय पाँच और छः पद को। Matthew उन्नीस अध्याय पाँच और छः पद को। मनुष्य अपने माता पिता से अलग होकर अपनी पत्नी के साथ रहेगा और वह दोनों एक तन होंगे, अतः वे अब दो नहीं परंतु एक तन है। इसलिए जैसे परमेश्वर ने जोड़ा है उसे मनुष्य अलग ना करे। यह बातें सृष्टि में ही प्रथम मानव आदम और ईव को बनाकर परमेश्वर ने कहा था। जेनेसिस दो अध्याय चौबीस पद। जेनेसिस दो अध्याय चौबीस पद। पुरुष अपने माता पिता को छोड़कर अपनी पत्नी से मिला रहेगा और वह दोनों एक तन बने रहेंगे। इस वचन को पालन करने, करते हुए सारा संसार के लोग अपने माता पिताओं को छोड़कर अपने अपनी पत्नी के साथ रहते आ रहे हैं। परमेश्वर के वचन में कहता है, पति पत्नी एक है, जिसे परमेश्वर ने जोड़ा है उसे मनुष्य अलग ना करे। इसका मतलब पति पत्नियों का जोड़ा खुद परमेश्वर ही जोड़ देते हैं। शादी ब्याह दो शरीर तथा दो आत्माओं का मिलन ही नहीं, बल्कि दो परिवार तथा दो कुटुंबों का भी मिलन होते हैं। जाहिर सी बात है, पति पत्नी का रिश्ता टूटने से दो परिवार तथा दो कुटुंब के भी रिश्ते टूटते हैं। इसलिए इस पवित्र रिश्ते को मजबूती के साथ बांधना होता है। शादी ब्याह अंतिम सांसों तक एक दूसरे के सुख दुख में साथ निभाने के लिए किया जाता है। इसलिए जब तक जीवन है तब तक पति पत्नी एक दूसरे से अलग नहीं हो सकता। इसलिए रिश्ते को और भी मजबूती देना हो, पत्नी पति के परिवार तथा रिश्ते नातों को अपना समझे। जो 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 कुछ भी प्यार से देना हो पत्नी के हाथों से ही दे। वैसे पति भी पत्नी के घर वालों को अपना सा प्यार दे और साला सालियों को कुछ भी प्यार से देना हो अपना ही हाथों से दे। अपना अपना रिश्तेदार रिश्तेदारों की तरफदारी ना करें। ऐसे करने से मधुर तथा पति पत्नी की पवित्र रिश्ते में दरार आ सकते हैं। कुछ एक कारण है जो कि पति पत्नी के मधुर रिश्ते को अलग करने का वजह बनते हैं। जैसे पहला, जात अलग अलग हो या धर्म अलग अलग के हो तो पवित्र तथा समाज के लोग पति पत्नी के पवित्र रिश्ते को अलग करने की कोशिश करते हैं। कुछ लोग पति पत्नी को अलग करने में कामयाब भी हो जाते हैं, जबकि इंसान एक है। फिर भी लोग इंसान इंसान को धर्म और जाति के नाम से बांधते हैं, जबकि इंसान इंसान में कोई फर्क नहीं। परमेश्वर के नज़र में सब एक है। सिर्फ हम इंसानों के नज़र में जाति, धर्म, ऊंच नीच तथा अमीर गरीब देखने का चश्मा चढ़ा रहता है। इस चश्मे को हटा के देखो तो संसार और भी सुंदर नजर आएगा। एक दूसरे को अपना सा लगेगा। सारा संसार में शांति होंगे, घर घर में शांति होंगे। दुनिया कहाँ से कहाँ आगे निकल गया, मगर अभी भी कुछ रूढ़िवादी सोच के लोग हैं जो जाति, धर्म, ऊंच नीच को लेकर पति पत्नी जैसे पवित्र रिश्ते को भी तोड़ने में लगे रहते हैं।
दूसरा, कुछ लोग अपने ही पाँव में कुल्हाड़ी मारकर पति पत्नी के मधुर रिश्ते को भी बर्बाद कर लेते हैं, जैसे जुआरी, शराबी तथा ड्रग्स आदि लेने का आदत पालकर खुद के बसे बसे खुशहाल परिवार को अपने हाथों से बर्बाद कर लेते हैं, जबकि रुपया पैसा का नुकसान, साथ ही शरीर का भी नुकसान होते हैं। उन्हें मालूम है, यदि यही आदत रहा तो एक दिन धन से कंगाल होंगे और साथ ही शरीर से भी लाचार होंगे, फिर भी छोड़ नहीं पाता। ऐसे लोगों का भी कोई गलती नहीं, क्योंकि ऐसे लोग बीवी बच्चों से भी ज़्यादा नशे से प्यार हो चुके होते हैं। ऐसे लोग अपनी पत्नी और बीवी को छोड़ देगा, मगर नशा को नहीं छोड़ पाएगा। ऐसे मूर्खों को कौन समझाएगा? समय और हालत भी उन्हें समझा नहीं पाया। हाँ, विश्वास करे, चर्च जाए तो ऐसे लोगों को पवित्र आत्मा ही समझा सकते हैं, इन नशाओं से मुक्ति दिला सकते हैं, क्योंकि ऐसे बहुत सारे लोग चर्चों में आकर नशा मुक्ति पाए हैं। तीसरा, अपनी पत्नी या पति के होते हुए भी दूसरे मर्द तथा दूसरी औरतों के साथ शारीरिक संबंध बनाए रखना, यह भी पति पत्नी के मधुर रिश्ते को अलग करने का बहुत बड़ा कारण है। चौथा, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, उन्हें पति पत्नियों के बीच में चुगली लगाना अच्छा लगता है। कुछ एक पति या पत्नी भी ऐसी होती है, दूसरे के बातों में तुरंत आ जाते हैं और दूसरे के कहने पर विश्वास करके अपना हंसता खिलता परिवार को अपना ही बेवकूफ़ी से खुद ही बर्बाद कर लेते हैं। दूसरे के कहने से ही मानकर झगड़ा मोल लेता है। यह तो मूर्खता का काम है। संसार में ऐसे मूर्खों की कोई कमी नहीं। पवित्र वचन में कहता है, परमेश्वर ने जोड़ा है उसे मनुष्य अलग ना करे। यदि किसी के चुगली करने से किसी का घर परिवार उजड़ता है या खुशहाल परिवार बर्बाद होता है, तो चुगली करने वाला घर उजड़ने तथा बिगड़ने का पाप के कारण बनेंगे। इसलिए पति पत्नी के बीच में कुछ बोलना भी हो तो सोच समझ कर बोले, झगड़े या शक के कारण न बने। पारिवारिक खुशियों में ग्रहण लगने वाली तथा बाधक बनने वाली या रुकावट डालने वाली बातें, सास बहू की झगड़े दोनों में बनती क्यों नहीं है? क्योंकि सास बहू में जमीन और आसमान का फर्क है। सास ससुर उस जमाने में पैदा हुए, एक दिन का हजरा आठ आना या एक रुपया ही मिलते थे, एक एक पैसा का मूल्य था। घर के कामों के साथ साथ बाल बच्चों को भी पालना, साथ में खेती बाड़ी कामों को भी खुद ही कर लिया करते थे। आज के जमाने में पैदा हुई बहुएं पैदा होते ही हगिस पहनना शुरू किया, पकड़ना आते स्मार्टफोन पकड़ना शुरू किया। कहाँ अनपढ़ सांस और कहाँ पढ़ी लिखी बहू, गाड़ी स्कूटी से चलने वाली बहू, ऑफिस जाने वाली बहू, दोनों में जमीन और आसमान का जरूर अंतर होंगे। फिर भी पढ़ी लिखी बहू होने के नाते समझदारी से सास बहू के रिश्ते को मधुर बनाना चाहिए। अपने सास जैसी भी हो उन्हें माँ की दर्जा देनी चाहिए।
सास ससुर बेटे और बहुओं को समझाते क्यों हैं? क्योंकि बेटे और बहू बाल बच्चेदार बन जाने पर भी अपने बेटे और बेटियों को बच्चे ही समझते हैं। चाहे आप इंजीनियर, डॉक्टर बन जाओ तथा आईएएस, आईपीएस ऑफिसर बन जाओ, फिर भी माता पिता समझाने के लिए कोशिश करते रहते हैं, क्योंकि वे अभी भी बच्चों को, अपने बच्चों को बच्चे ही समझते हैं। इसलिए सास ससुर तथा माता पिताओं का बोला हुआ को दिल में नहीं लगा लेना चाहिए। यदि अच्छाई के लिए बोल रहा है तो मान भी लेना चाहिए, नहीं भी मानना है गुस्सा होने से अच्छा है। हाँ हाँ कर देने में क्या हर्ज है, बूढ़ा बूढ़ी भी खुश, आप भी खुश। बहू तथा पत्नियों के लिए पहले ये मान लो, संसार में कोई भी ऐसे मर्द या औरत नहीं है जिसमें कोई ऐब ना हो, जिसमें कोई कमियां या कमजोरी ना हो। यदि पत्नी या पत्नी के मधुर रिश्ते को जिसको परमेश्वर ने जोड़ा है उसे बिगाड़ना चाहते हो तो पति पत्नी के अवगुणों को, अवगुणों को यानी कि पति और सास ससुर का जो भी खराब आदतें हैं, छोटी छोटी बातों को भी ना छुपा कर अपनी मम्मी को बताते जाओ तो दोनों घरों में झगड़ा, अशांति तथा चिंताएं बढ़ेगी, क्योंकि मम्मी बीच बचाव में आग में घी का काम करेगी। हाँ, सभी मम्मियाँ ऐसी नहीं होती। कुछ मम्मी जरूर अपना जमाई को अपना बेटा समझकर समझाने की कोशिश करेगी, क्योंकि माँ, माँ की ममता कराएगी, मगर वही समझाना आग में घी का काम करेगी। इसलिए यदि पति पत्नी के रिश्तों को मजबूत बनाना है तो पति पत्नी के बीच में जो भी अनबन है उसे अपनी मम्मी पापा तथा किसी आस पड़ोस तथा दोस्तों को भी ना बताए, क्योंकि दीवार के भी काम होते हैं। पति पत्नी के बीच में जो भी मनमुटाव है दोनों मिल बैठकर ठंडे दिमाग से समाधान तलाशें। पतियों के लिए भी दो एक बातें। पवित्र वचन में ही कहा, पति पत्नी दो नहीं एक तन होंगे, माता पिता को छोड़कर अपनी पत्नी के साथ मिला रहेगा। हाँ, पति पत्नी अलग घर में रहने पर भी अपना माता पिता तथा भाई बहनों को देखना पड़ता है। ये फर्ज बनता है, क्योंकि माता पिता ने आपको पाल पोस कर बड़ा किया ताकि बुढ़ापे का सहारा बने, मगर आपके भाई बहनों के ऊपर तब तक फर्ज बनता है बहनों की शादी नहीं हो जाती और भाई अपने पाँव पर खड़े नहीं हो जाते तथा शादी नहीं हो जाता। आपको बड़ी बहनों ने या बड़े भाइयों ने पढ़ा लिखा कर एक काबिल इंसान बनाया, वो उनके फर्ज था। शादी हो जाने के बाद भी एहसान चुकाने में कमाई लुटा दोगे, पत्नी जरूर सवाल करेगी, क्योंकि आपके भी परिवार है। शादी किया तो बाल बच्चे भी होंगे। अब आपका फर्ज बनता है अपना परिवार को पालना, रिश्ते नाते को निभाना, जिंदगी भर चलते रहेगा। पति पत्नी के रिश्ते को मजबूती देने के लिए दोनों की सहयोग जरूरी है। पति पत्नी दोनों ही की समझदारी रिश्ते मजबूत करते हैं।
अंत में दो शब्द, यदि पत्नी पत्नी के रिश्ते को मजबूत करना हो तो छोटे छोटे बातों को लेकर झगड़ा ना करें, दूसरे की चुगली ना सुने तथा दूसरे को भी चुगली ना करें। झगड़े में एक दूसरे के परिवार को बीच में ना लाए, अपना अपना परिवार की तरफदारी ना करें। पत्नी पति की तरफ तथा पति पत्नी के तरफ नजदीकियां बढ़ाए। भविष्य के लिए जो भी फैसला लेना हो दोनों मिलकर ले। छोटी छोटी बातों को भी एक दूसरे से ना छुपाए। बाहर के झगड़े तथा गुस्सा को परिवार में ना लाए। बीते हुए बातों को बार बार याद ना दिलाए। एक दूसरे के शारीरिक कमजोरियों को ताना ना मारे तथा बार बार याद ना दिलाए, बल्कि एक दूसरे से प्यार जताए। साथ ही भले गुणों को लेकर एक दूसरे की तारीफ करे। यदि पति पत्नी में अंतर अटूट प्यार हो, संसार के कोई भी ताकत अलग नहीं कर सकता। ना परिवार, ना समाज, ना गरीबी तथा ना लाचारी अलग कर सकते हैं। जिसे परमेश्वर ने जोड़ा है उसे परमेश्वर ही अलग कर सकते हैं। आज के इन पवित्र वचनों के द्वारा पति पत्नी को परमेश्वर ने जोड़ा है उसे मनुष्य अलग न करे को लेकर पति पत्नी के मधुर रिश्ते में दरार डालने वाले बातों को बताने की कोशिश की। और भी बहुत सारे बातें होंगे जो कि समय इजाजत नहीं देता। सुनकर किसी का काम का हो तो एक दूसरे को बताएं। सुनने वाले के साथ प्रभु का आशीष रहे। आमीन।